नमस्कार मित्रो, इल्विन क्लासेस के यूटूब प्लेट फाम पे आपका बहुत दोज स्वागत है, मेरा नाम विवेक है, आज की इसकाच्छा में हम बात करेंगे कि लोगसभा का चुनाव है, चाहें कोई भी चुनाव होता है, तो उसमें जो मतदान केंद्र होते हैं, उन जो मतदान केंद्र होता है, उस मतदान केंद्र पर अधिक्तम कितने मतदाताओं के लिए एक मतदान केंद्र बना जाता है, पोलिंग बूथ क्या होता है, मतदान बूथ क्या होता है, इन तमाम बातों पर आईए हम नजर डालते हैं, लोगसभा चुनाव 2024 कैसे चुना जात क्या है पोलिंग स्टेशन वहां इमारत या प्रांगर होता है जहां मतदान करने की सुविधा मौजूद होती है पोलिंग स्टेशन या मतदान केंद्र एक ऐसी इमारत या प्रांगर होता है जहां पर हम अपना मतदान देते हैं वैसी सुविधा होती है और सरकार के द्वारा election commission of India के द्वारा उसको तहे किया जाता है एक मतलान के अंदर में कई polling booth हो सकते हैं polling booth वहाँ अस्थान होता है जहां मद्दाता जाता है और अपने मत का प्रियोग करता है polling booth क्या तीन तरफ से ढखा हुआ होता है ताकि मत्दाता की निज़ता का ध्यान रहे जहां मत्दाता अपना वोड डालता है इसे तीन तरफ से ढखा रखा जाता है ऐसी मानिता है और ऐसा इसका प्रावधान भी है मत्दाता के घर से अधिक्तम कितनी दूरी पर हो सकता है मत्दान के इंदर इसके लिए जन प्रतनित्व अधनियम 1951 में प्रावधान है। क्या प्रावधान तय किये गए हैं? Election Commission of India आबादी में बदला होने पर समय समय पर नए दिसान निर्देश जारी करता रहा है। 2020 में बने नियमों के मताविक 1500 से अधिक मतदाताओं पर एक पोलिंग स्टेशन होना चाहिए। मतलब 1500 से अधिक मतदाता है वहाँ पर एक पोलिंग स्टेशन अर्थात मतदान केंद्र होता है और एक पोलिंग स्टेशन पर कई बूत हो सकते हैं लेकिन जो पोलिंग बूत होत पर नहीं होता है इस प्रकार का structure इस प्रकार की इमारत या ऐसे प्रांगर को चुना जाता है जो उस गाउं के बीच में हो और जहां से उस मतदान केंदर पर मत देने आयने वाले जितने मत दाता है उनकी अधिक्तम दूरी उस मतदान केंदर से 2 km हो इससे जादे दूरी नहीं होगी ऐसा जन प्रतनित्व अधिनियम 1951 में इसका प्रावधान किया गया है साथी साथ प्रावधान यह भी किया गया है कि एक मत पोलिंग सेंटर पर मतदान केंदर पर पंद्रा सौ से जादे मतदाता होते हैं, एक मतदान केंदर के अंदर कई पोलिंग भूथ भी हो सकते हैं, एक पोलिंग भूथ पर एक हजार से जादे मतदाता नहीं हो सकते हैं, उसके बाद बात आती है कि कहां बनाये जाते हैं मतदान केंदर, स्कूल हो गया, कालेज हो गया वहां मद्दान केंदर बना दिये गए, ग्रामीर समुदाइक भवन हो गया, वहां भी मद्दान केंदर बना दिये जाते हैं, विसेस परिस्तिती में नीजी भवनों में भी बना जाता है, कई जगा अस्थाई मद्दान केंदर बना दिये जाते हैं, सरकारी या अर्ध सरकारी भावनों में बनाये जा सकते हैं मद्दान केंद कहा नहीं हम बनवा सकते हैं मद्दान केंद पुलिस स्टेशन में हम मद्दान केंद नहीं बनवा सकते हैं क्योंकि प्रसासनिक अमली जामा पुरे प्रसासन की विवस्ता पुलिस स्टेशन में ही होती हम कैसे वहां बना सकते ह अस्पताल में भी स्वास्त समंद निस्व विधाओं को ध्यान गत रखते हुए हम अस्पताल में भी पोलिंग स्टेशन नहीं बना सकते हैं, मंदिर या अन्य धार्मिक अस्थान पर भी हम नहीं बना सकते हैं, धार्मिक अस्थान पर क्यों नहीं बना सकते हैं, इसलिए नही नहीं चुना जाता है, जिससे आप जंग जीवन कहीं न कहीं से प्रभावी थो, तो हम कह सकते हैं, या इसी सूची बनाई गई है, कि पूलिस इश्टेशन, अस्पताल, और धार्वी कस्थल, मंदिर या अन्नी धार्वी कस्थलों पर मद्दान केंदर नहीं बनाया जा सकते ह मद्दान केंद्र, इस्कूलों में बनाए जा सकते हैं, कालिजियों में बनाए जा सकते हैं, समुदाई केंद्रों पर बनाए जा सकते हैं, विसेस पहस्यतियों में नीजी भावनों में भी अस्थाई मद्दान केंद्र भी बनाए जा सकते हैं, सरकारिय और सरकारी भावनों पर भी मद्दान केंदर बनाए जा सकते हैं कि मद्दान केंदर की जो इमारत होती है वो कौन सी इमारत होगी इसका फैसला कौन करेगा तो मद्दान केंदर के इमारत को लेकर फैसला समाने तो जिला मजिस्टेट या फिर जिला अधिकारी ही करता है जो जिला मजिस्टेट या को मतदान केंद्र बना दिया और election commission of India पर उसने अपनी राए उससे अपनी राए नहीं मांगा और election commission of India ने उस जगा को मतदान केंद्र बनाने से मना कर दिया तो वहाँ पर पड़े हुए मत अवैद माने जाते हैं वैद नहीं माने जाते हैं अर्थात मतदान केंद्र बनाने क सुप्रिम एथार्टी इलेक्षन कमीशन अफ इंडिया है। अन्य तत्य इसके बारे में जान लेते हैं इलेक्षन कमीशन के अनुसार 2019 के लोगसभा चुनाओं में 10,37,848 मतदान के इंदर बनाए गए थे, 10,37,048 मतदान के इंदर बनाए गए थे, सुबा 7 बज़ से साम 6 बज़े तक आप मतदान दे सकते हैं, अगर लाइन लंबी हो तो 6 बज़े साम के बाद भी जब तक अंतिम मतदाता अपने मतद का प्रयोग नहीं कर देता है, तब तक पोलिंग बूत और पोलिंग इस्टेशन खुला रहता है, सभी कर्मचारी, सभी मत मतदान अधिकारी जो मतदान करवाते हैं, वहां उपस्तित रहना अनिवारे हैं, मतदान केंदर से 200 मीटर की दूरी तक किसी राज़ितिक दल का दफ्तर या अस्थाई कर्याले नहीं होना चाहिए, जो मतदान केंदर है, उससे 200 मीटर की दूरी के बाद ही, किसी भी क्या जिलादिकारी ही सुप्रीम इथार्टी है, ऐसा नहीं है, हमने इस कक्षा में इन सारे पहलों पर बात किया, आपको हमारी कक्षा हैं कैसी लगती हैं, अगर आप हमारे नए दर्सक, नए पाठक हैं, तो कृप्या चैनल से जुड़े, अगली कक्षा में फिर ऐसे ही र बहुत बहुत धनेवाद, नमस्कार.